katrina Kaif ने salman khan से तोड़े चार वादे, शादी करके भूल गई katrina kaif अपने किए गए प्रॉमिस। इस वीडियो में आपको बताएंगे आखिर कौन-कौन सी बात और कब कब katrina kaif ने salman khan से कही जो कि पूरी नहीं कर पाई। katrina kaif ने salman khan से एक बार कहा था कि उन्हें प्यार से डर लगता है। जब कैट से दोबारा पूछा गया कि उन्हें थप्पड़ से डर लगता है या फिर प्यार से, तो उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि प्यार से डर लगता है। salman khan उस वक्त कैट के सामने चुप रहे और katrina kaif अपनी कही गई बात पर अड़ी रही। हालांकि किसी को भी भरोसा नहीं हो रहा था कि कैट इतनी जल्दी अपनी कही गई बात को ही पलट देंगी। उन्होंने शादी करके बता दिया कि वो वादे करना जानती हैं मगर उन्हें निभाना नहीं आता। salman khan के सामने कही गई इस बात को कैट ने खुद ही झूठा साबित कर दिया और उन्होंने vicky kaushal को अपना हमसफर बना लिया। कैट ने जब ये लाइन कही तब वो कपिल शर्मा के शो पर पहुंची थी। अब हजारों की ऑडियंस में कैट इस तरह की बात कहें और कुछ महीने बाद उससे मुकर जाएं तो जाहिर है ये वादा खिलाफी ही कहा जाएगा। katrina kaif की उस बात को कौन भूल सकता है जब उन्होंने salman khan को सबसे खास बताया था। एक इंटरव्यू में कैट ने सबके सामने कहा था कि salman khan उनकी लाइफ में बहुत ज्यादा अहमियत रखते हैं और उनकी जगह कोई दूसरा नहीं ले सकता। कैट का बयान उस वक्त आया था जब वो अपने दूसरे ब्रेकअप के दौर से गुजर रही थीं। salman khan भी katrina की इस बात को सच मान बैठे और उन्हें यकीन नहीं था कि उनके साथ धोखा होगा, कैट वादा तोड़कर किसी और को अपनी लाइफ में खास बना लेंगी। katrina kaif ने जब vicky kaushal से अपनी लव लाइफ शुरू की तो salman khan को इसकी भनक नहीं लगने दी और फिर धीरे-धीरे सलमान उनकी प्रायोरिटी में खिसक कर नीचे आते गए। जिन katrina kaif ने salman khan को सबसे खास बताया था, उनकी नजर में देखते ही देखते vicky kaushal खास बन गई। katrina kaif ने तीसरा वादा ऐसा किया था जो हाल फिलहाल का नहीं बल्कि सालों पुराना है और उनका ये वादा था salman khan की बहनों से। ये सब जानते हैं कि अगर salman khan की बहनें ना होती तो katrina kaif बॉलीवुड के इस करियर में मुकाम तक नहीं पहुंच पाती। कैट की सलमान की बहनों से मुलाकात हुई तो उनसे वादा किया था कि अपनी शादी की खबर सबसे पहले उन्हें देंगी, मगर जब कैट ने शादी की तो अपना कार्ड तक उन्हें पहले नहीं भेजा। salman khan की बहन अर्पिता खान ने इस बारे में मीडिया को सब कुछ बताया भी। जाहिर है salman khan की फैमिली से किया गया वादा कैट के पुराने वादों की तरह ही फेक और झूठा निकला। katrina kaif का चौथा वादा salman khan को कभी ठेस नहीं पहुंचाने का था। कैट कई बार कह चुकी है कि वो ऐसा नहीं करेंगी जो salman khan को गलत लगे। हालांकि एक बार नहीं बल्कि कैट दो-दो बार इसे झूठा साबित कर चुकी हैं। शादी के डिसीजन से कैट ने salman khan को जो धक्का पहुंचाया उसे वो कई बार भरोसा दिलाने के बाद भी पूरा नहीं कर सकती। कैट ने एक तरह से salman khan की भावनाओं से खिलवाड़ किया है और इमोशंस का फायदा उठाया है। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि salman khan का katrina kaif ने सिर्फ इस्तेमाल किया और क्या उनका शादी का सपना दिखाना भी उनके इन वादों की तरह ही झूठा था? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।